हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं पीकॉंग 6M का financial management subject दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपके साथ मैं ऐसी ऐसी ट्रिक्षियर करूँगी कि आप लोग अगर किसी ने सब्जेक्ट को अभी तक तक नहीं किया तो भी वो पेपर में उसको अटेंप्ट करके आएगा अच्छे खासे मार्क से पास होगा यह हम लोग अपने चैनल पर कि मुझे ना जैसे ही मैंने अपने चैनल पर पिछली वीडियो में सब्सक्रिप्शन लगाया तो आप में से बहुत सारे बच्चों के पॉजिटिव कमेंट्स थे बट कुछ कमेंट्स ऐसे हैं जो मुझे देखके इतना बुरा फील हुआ कि बतलब ऐसा क्या मैंने गलत कर आप लोगों को पता भी है वो क्यों की गई चीज किस वजा से की गई जब आपको उसका रीजन ही नी पता आप लोगों ने कमेंट्स कर दिए कि दीदी ने मनी माइंडिड होके वो सब्सक्रिप्शन लगाती और आप लोगों के लिए वीडियो पेड़ कर दी आपको लगत हम लोग क्या बोलने हैं चार सालों से दिदी ने कभी आप लोगों से कोई charges expenses नी लिये कुछ नी दिया चार सालों से सिरफ मैंने यही सोच के help की कि चलो सब लोग पढ़ाई कर रहे हैं कर रहे हैं सब की help हो जाईगी बट नहीं कमेंट्स करने से पहले एक बार नहीं सोचा जो ये कमेंट्स किये गलत आप मुझे खुद बताना अपनी इमानदारी से आप लोग अपनी लाइफ का किसी को एक दिन भी देते हो मैंने अपने चार साल आपको फ्री में दे दिये और लास्ट आफ दा इयर आप लोग आके बोल लेगों कि ती ती 59 डुपीस बहुत बड़ और ये मैंने सिरफ पैसों के लिए किया है ना आपको लग रहा है तो आपकी जानकारी के लिए बता दू जिन्होंने अभी पेपर दिये ना फोर्थ समेस्टर के बच्चे उनसे पूछ लेना जागे सब लोग गवा है उन बच्चों ने एक-एक सबजेक्ट के नोट्स पर कि जो भी उसको लेता है उसको नोट्स वहीं पे मिल जाएंगे मेरे पास उसको आना पड़ेगा बना मैं सारा दिन मेसेजिस के रिप्लाइँ में बिता रही थी आप लोग समेस्टर फोर बच्चों से जाकर करू मेरे पर बिलीव मत करना कि कि है मैं तो हर वीडियो मैं जू आपको material अच्छा मिलेगा और अगर आपने अभी तरह कुछ भी निना पढ़ा फैनेशल मेनेजमेंट का मैं लिख के देती हूं इस वीडियो की है पेपर में अच्छे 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 लगते हैं अब इस टॉपिक पर बात नी करेंगे जिसको भी सब्स्रोप्शन लेनी होगी कभी भी ले सकते हो नहीं लेनी है दूसरे चैनल पर जा सकते हो खुली जूट है आपको ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो नहीं अच्छे लगती ना पर वीडियो रिकॉर्ड करना एडिटिंग करना फूरी एक सब्जेक्ट की एक वीडियो बनाने में बारा से थेरा गंटे जाते हैं मेरी दिन राध मैं जाके काम करी है और आप लोगों कि दीधी मनी माइड़ी हो के सोच लिए इससे जादा में कुछ नहीं कुछ नहीं सब क्योंकि मैं आपको इंफोमेशन नहीं गलत हूँ मेरा काम है तीचिंग प्रवाइट करना तो चलो अब बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक के ऊपर आज का हमारा टॉपिक रहेगा उनिट 1 की वीडियो ये रहेगी इसके अंदर जितने भी प्रैक्टिकल क्वेशन है जित दे दी ऐसे ही चीग है आप लोग एश करें अब देखते हैं आप लोग कितने नंबर लेके आती हो यूनिट 1 चलो पहला क्वेशन देखते हैं जी आज का जो हमारा पहला क्वेशन बनता है यूनिट 1 के चेप्टर 1 से जिसकी पेपर में आती है हमेशा थियोरी वट दो इसमें से कुछ भी पूर सकते हैं थो पूरा कोशचन से संझेगा ठेंजिए चलिए इसका अंसर देखते हैं पहले तो फाइन चलो प्रोसस यह जिसके त्रू आप लोग पंडि और अपने बनीटर कर सकते हूं, बैसिकली अपने फाइनक्स को मैनेज कर सकते हूं, आपका इ उनको plan, organize, control करो कि मतलब आपका जो भी खर्चा हूँ वो limit में हूँ, out of limit आपके expenses नहीं जाने चाहिए, financial management make sure करेगी कि आपकी जो all money है, वो कहां से आ रही है, कहां आपके पैसे जा रहे है, जो भी उसको handle करने का best possible way है, वो आपको suggest करेगी financial management, ठीक है, जिसकी वज़े से आपका money का flow है, वो smoothly और successfully, easily run करेगा, I hope आप लोगों को basic financial management का meaning clear है, objectives क्या है financial management के, पहला objective क्या है financial management का, इसने ensure करना है कि आपके पास adequate funds available हो, जब भी company को ज़रूरत पड़े, company के पास enough money available हो, जब भी उसके पास ज़रूरत है, second financial management का main objective क्या है, कि इसने profits को increase करना है, third wealth को maximize करना है, company के जो shareholders होती है, या company के overall wealth होती है, उसके उपर main focus होता है financial management का, financial management चाती है कि company की wealth create हो, फोर्थ क्या है कि objective यह risk को manage करती है, आप manage करती है, आपको identify करके बता देती है कि कहां पे risk है, कहां पे आपको manage करके चलना है और अपने losses को कहां पे avoid करना है, फिस्थ इसका objective क्या है कि यह cost को optimize करती है, यानि कि इसका main motive होता है कि हमारा खर्चा कम से कम हो और product की quality अच्छी से अच्छी हो, best quality कम से कम cost में customer तक पहुंचाना है, यह थे इसके कुछ objective अब देखते है कि financial management के scope क्या है, guys scope आए या importance आप सेम पॉइंट लिख सते हो या objective के साथ की आप shift कर सकते हो, तो यसा कुछ नहीं आप पेपर में ध्यान से देखना कि objective आ scope आए, तो आप headings को उपर न अच्छी growth आएगी, सब कुछ बताएगी, ठीक है, financial management का second scope क्या है, कि आपको financial decisions लेने में मदद करेंगी, आपको best source चूस करने में मदद करेंगी, कि आपको कौन से financial decisions, यानि कि अगर आपको कहीं से money raise करने है, तो कौन कौन के sources के थ्रू आप funds को raise कर सकते हो, यानि कि आप loan दे सकते हो, नए shares को issue कर सकते हो, अगर retain earning है तो उसका use कर सकते हो, आपको financial decisions लेने में मदद करेंगी, third, dividend decision में मदद करेंगी, decide करेंगी कि कि इतने profit का कितना percent आपको share holders को as a dividend distribute करना है, क्योंकि एक company अपनी profit का कुछ percentage as a share holders को dividend देती है, कुछ percent उसमें से retain investment करके रखती है, इसको वो अपनी ही company में दुबारा reinvest करती है, for company's growth, चीक है, कितना उसने decide करना कि कितना profits as a dividend अपने share holders को distribute करना, और कितना अपने पास retain करके रखना है, यह जो how much reinvest है, यह retain earning है, कितने पैसे company ने retain कर ली और उसको company में reinvest कर ली, fourth, liquidity management, ensure करना कि जो organization है, वो short term obligations को meet करें, जो इसके goals है, उनको complete करें और operate smoothly हूँ, fifth scope क्या है, कि आपकी financially planning और analysis में मदद करती है, अब question में था कि आपको एक short note लिखना है, कि profit maximization क्या होता है, और wealth maximization क्या होता है, अब आप लोगो को आज की जो video का incident है, इसकी वज़े से मैंने वीडियो बनाई उसकी help से बहुत अच्छ जो का point of view है कि दीदी पैसा चापना चाहरी है, तो profit maximization वही है कि मैं चाहती हूँ कि मेरे बहुत बहुत चारा पैसा रही है, second है wealth maximization, सिरफ 2 comments में को वूरे आया है, 2 के बाद मुझे 100 comments अच्छे आए, that is, मैंने wealth create की, that is, wealth की बच्चों को पता है, कि अगर कुछ दीदी ने किया है, तो कुछ reason है, उन्होंने trust किया, क्योंकि मेरे वो wealth, 4 सालों से अगर मैंने कुछ काम किया, और उसके उपर अगर मैंने कुछ change किया, तो मैं कहते हूँ, 2 बच्चों ने comment किया, गलत तो 100 बच्चों का सही comment आया, पर ये video मैंने 2 गलत बच्चों को dedicate किया, क्योंकि ब कि क्या मैंने provide किया, वीडियो के अंदर क्या नहीं provide करते हूं, comments आपको सब बच्चे से बता देंगे, कि वीडियो कितनी value-able है, कितनी उनकी, मतलब problems को बच्चों की solve कर पा रहे हैं, अब एक वीडियो के अंदर आपका unit 1 complete कर रही हूं, तो ये video कुछ value, mostly बच्चों के लि इसका main focus किया होता है कि जितना हो सके उतना सिर्फ profit कमाना, इसका advantage क्या है कि कुछी मुझे return आएगा और मेरी financial health एक दम से अच्छी हो जाएगी, चाहे हो मुझे long term में नुकसान करेगी, ठीक है, एक time के लिए मेरी financial health एक्ची हो जाएगी, और मैं सिर्फ एक कुछ amounts के लिए अब आपको profit maximization मुझे नहीं लग था कभी भी life में भूलेगा, और दूसरा आता है wealth maximization, guys मेरी बात ध्यान से सुनिये, please, मजाक अपनी जगा profit maximization exam में long questions में भी आएगा, आगे आपको में इसके उपर proper long question दिखाऊंगी, तो please, मजाक, जो गुस्से वाली बात है, वो अलग चलो और पढ़ाई को अलग, समझने पर ध्यान दो, मेरा तो चलता रहता है, मैं बोलती रहती हूँ, जब मुझे गुस्सा आता है, तो, wealth maximization का क्या goal है, कि उसने value को create करना है company, company की wealth create करनी है, कि लंबे समय तक customers उसी company के साथ जुड़े रहे, वहां पर एक wealth create हुई है, अग आप लोग थोड़ा चा अन्दाजा लगाएं कि कुछ बच्चे मेरे चैनल पर ऐसे हूं है, मुझे लगता है, मुझे बहुत से बच्चे बताते हैं, कि दीदी हमने आप से 2nd sem में पढ़ाई की, फिर हमने 3rd sem आपके चैनल से चैनल से चैनल से किया है, तो उन्होंने मुसल दिहान देना है, शेर होल्डर की वैल्यू बढ़ानी है, कंपनी की वैल्यू बढ़ानी है, पैसो पर फोकस नहीं करना है, इसमें कंसीडर करते है हम लोग लोग टम के बैनिफिट्स को, रिस्क मैनेजमेंट इसमें हम लोग मैनेज करके चलते हैं कि इतना ही रिस्क लेंगे यह नहीं है कि मैं नहीं कि मैंने एक्तम से 10,000 सीर्थ स्थ्राइबर कर दें कि में 10,000-10,000 स्थ्राइबर मुजे अंस्सक्राइब कर दें नहीं रिस्क मैनेज़ करें के चलेंगे और स्चेनियल प्रेक्टिस् की अगर में यही सब्स्रीप्शIn का प्राइस 500 रख देती, लिख के दे सकती हूं, सब मुझे अंसब्स्राइब कर देती, क्यों वहाँ पे रिस्क बहुत जादा था, तो सबसे कम कोस्ट थी ना जो 59 रुपीज एक महीने की सब्सक्रिप्शन की सरफ वो रखी है, अगर अभी भी आप लोगों को दिखते हारी हैं, तो उसम पास ब्यूज गए हुए, तो मेरा हाल मुझे पता है, जब इतने कम बच्चों के मेसिजी आये और रिप्लाइ करने के चकर में अगली वीडियो दो लेट होई थी, तो बच्चों के पेपर निकलने के बाद में वीडियो डालूगी नीना, यह चीज मुझे देखनी थी, इ इसमें से आपको इसका मिनिंग भी पांच मार्स में पूछ सकते हैं, इसके अबचेक्टिव भी पूछ सकते हैं, इसके स्कॉप भी पूछ सकते हैं, इसके कुछ भी 5 मार्स में आ सकता है, और अगर उनका दिमार सटका, तो पूरा क्वेश्चन पंदरा मार्स में डाल सकते ठीक है कुछ भी आए अटेंप्ट कहराना पेपर खाली मत छोड़ कियाना ठीक है सेकेंड के तरफ चलती है जो पहले चेप्टर से इंपॉर्टेंट है प्रॉफित मैक्सिमाइजेशन क्या होता है अब यह question देखके हर एक इंसान कहेगा कि यह सिर्फ प्रॉफित मैक्सिमाइजेशन का question है बट जो इस question को समझेगा उसको इस question के अंदर वेफ मैक्सिमाइजेशन भी दिखेगी तो यह question अकेला profit का निए profit प्लस wealth का है पेपर में अराम से 3.5 profit के लिखो, maximization के 3.5 wealth के लिखो तुँ पेपर अराम से आप लोग 6.5 के theory लिख के आ सकते हो अब आपको maximization की काफी मनें बता दी बट आप लोग फिर से देखिए कि सर क्या है maximization of profit has long been seen as the main goal of investment decisions जैसे कि profit को maximize करना इनका main goal है तो यह हमारे शेयर होल्डर्स की वेल्थ को मैक्सिमाइज नहीं करेगा अगर हम पैसा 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 सोचेंगे तो इससे मेरी रेपोटेशन थोड़ा क्रिएट होगी आपको यह बात ध्यान में रखनी है यहां पर वही लिख है ठीक है यहां पर आगे थोड़ा सा बताया है कि profit maximization versus shareholder की wealth क्या है तो आपको अच्छे से पता है profit maximization क्या है आप लोग उपर वाला भी लिख सकते हो यहां पर अगेन और repeat भी कर सकते हो सेम कुछ भीठी का shareholder की wealth क्या है अब profit maximization और wealth के अंदर क्या differences है और क्या issues face करने पड़ते हैं short term और long term जो profit maximization है इसका focus किसके उपर होते है कि हमें short term के लिए पैसा मिल जाए और जो shareholder's की wealth है उसका main focus कहाँ पर होता है कि हमें लंबे समय के लिए market में अपनी company के reputation को टिका के रखना है ठीक है second risk management को manage करके चलना है ना सिरफ पैसा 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 करना है और ना सिरफ वेल्थ वेल्थ करनी है यह ना company घाटे खा रही है जैसे चार सालों से मैं घाटे में थी अगर मैं आपको बता हूँ जाए भाड में हमें पैसा चापना है बट शेयर होल्डर की वैल्थ पेसका असर पड़ेगा अगर कंपनी सरफ प्रॉफिट पर फोकस करेगी क्योंकि अच्छी reputation अगर किसी company की reputation अच्छी होगी तो definitely इस company के shares के price भी higher होंगे उस company के साफ customers भी loyal रहेंगे तो brand reputation and brand value is most important next इनके बीच में difference क्या है ethical consideration pure profit maximization can lead to unethical practices like exploding labor and ignore environmental regulation जैसे कि आप profit कमाने के चक्कर में labor अपनी जो employees उसे 15-15 घंटे काम करवा रहे हो कोई environment का ध्यान नहीं रख रहे है तो आप पैसो की तरफ जा रहे हो आप बाकी चीज़े नहीं देख रहे हो but in the maximization of shareholders wealth इसमें आपको आपकी ethical standards को भी maintain करना है trust भी maintain करना है आपकी labor का भी ध्यान रखना है environment पे भी focus करना है क्योंकि जब आप सबको एक साथ लेके चलोगे तभी तो wealth बना पाओगे अगर सिरफ focus पैसो पे करेंगे तो सब बीचे छूट जाएगा पर अगर focus wealth पे करोगे सब को साथ लेके चलना सीख पाओगे number 5 आप लोगों का number 5 आप लोगों का क्या point है यहाँ पे difference का stakeholder versus shareholder stakeholder focus only on profit में ignore other stakeholders जब हम सिरफ profit पे focus करते हैं तो हम बाकी के employee customer community सब को ignore कर देते हैं कि हमारा focus है profit पे एक से नहीं आ रहा दूसरे से आज़ेगा एक बच्चा पे नहीं कर रहा दूसरा कर देगा तो profit पे focus है but maximizing shareholder wealth यह सब को एक साथ लेके चलने में believe करती है जैसे अगर मैं अभी वीडियो बना रही हूं तो मैं चाहती हूं कि आप सब exams में pass किसी reason की वज़े से अगर मैंने कुछ security या कुछ privacy रखी है किसी चीज़ पर कोई reason है उसका क्योंकि अगर एक भी पेपर में आपकी सपली दिखी ना किसी तो 25 रुपे री अपलाई है जो आपको अभी 60 रुपीज बहुत ज्यादा लग रहे है ना तो वही चीज़े अगर मेरा ध्यान सिर्फ पैसो पे होगा तो मैं आपकी फिकर नहीं करूंगी मैं आपको यह नही आपकी चिंता है कि आप लोगों ने मुझे पते हैं अगर आप मेरे चैनल से अभी तक पढ़ते आयो आपने अभी तक स्टडी नहीं की होगी आप लास्ट डे वीडियो का ही बेट कर रहे होगे और यही चैनल पर आपको यह वीडियो मिलेंगी कोई और यूट्यूबर एक सब्जेक्ट के ऊपर प्रिप्रेशन नहीं करवा रहा है इस ट्राइंग पर यह चीज आपको धिहान रखनी है 59 को जादा अमांट नहीं होता है तो आपके ऊपर अभी अब इसकी न में आपको प्रैक्टिकल की थूट थोड़ा समझाना चाहूंगी आप प्रैक्टिकल एक्जांपल है कि आप technology में investment in technology profit maximization avoid करती है investment करने में नहीं technology में चीक है avoid investment in new technology कि जिससे चल रहा है चलने दो हमें profit पे ध्यान देना है कि हमारे पैसे बचे हमें profit जाता हो shareholder wealth maximization किस पर focus करता है वो कहते हैं कि हम नए gadgets को लाएंगे ताकि company और अच्छे से काम कर पाए workers अच्छे से काम कर पाए workers को new knowledge मिल पाए long term profitability के बारे में सूचेंगे तो पहली practical example profit maximization वाला बंदा कभी नए gadgets में investment करेगा but wealth maintain करने वाला करेगा cost cutting majors तो यह guys बिल्को simple points है दोनो इसके बाद इस question की conclusion है तो यहीं पर यह profit maximization वाला question हो जाता है खतम अब next question आता है the modern approach of corporate finance in an improvement of our traditional approach अब यह question 2023 में आया था और आधे से बच्चे जाधा इस question को देखके यह बोलेंगे कि यह पहले chapter का question नहीं है पहले chapter का ही question है यह आप लोग पिछले 15 सालों का paper उठाके इवन आपको यह बुक में ही नहीं दिखेगा बच्चे बोलेंगे यह पहले chapter का question ही नहीं है मैं बोल रही हो पहले का ही है और बहुत basic question है अगर हम question को समझेंगे तो हमें समझ आ जाएगा कि वह question और paper bold करके ही डालेगी P.E.U. आपको यह ध्यान रखना है P.E.U. की खासिय आपको जो आता है लिख दो मेरी guarantee है अराम से पास हो जाओगे बट अगर आप यह सोच रहे होगी पता नहीं चैप्टर से अलगी question paper डाल दिया पी ऐसा possible ही पेपर हमेशा बुक के अंदर से ही आता है आपके subject में 10 chapter है उन ही में से आएगा दसों chapters का मैंने एक एक question करवाया ह आप वो एक-एक कर जाओ जो question दिख जाओ जिस chapter का उसका जो answer आता है लिख दो अराम से पास हो जाओगे तो इतना सोचना नहीं होता है paper में अगर सोचोगे तो paper आपको बहुत डराने वाले इतना डरना नहीं होता है exam से अब पहले question देखते है देखिए कि modern approach क्या है यानि the statement the modern approach of corporate finance improvement our traditional approach refers कि कैसे how finance strategies have changed over time कैसे वो improve हुई कैसे वो evolve हुई चीक है कि traditional approach में क्या होता था traditional approach में main focus क्या होता था कि profit चाहिए हमें इसका main sources of finance क्या होते थे कि external sources ही होते थे retain करके रख लिए earnings को या bank से loan ले लिए आज के जमाने में कितना changes आगे न investment decisions भी traditional time में कैसे होते थे अप्रोच में investment decisions कैसे होते थे based on होते थे जो भी इनकी immediate profits है या इनकी potential है उसके base पे होते थे यह ज़्यादा कुछ consider नहीं करते थे कि shareholders की wealth बनी रहनी चाहिए जो sources है money को arrange नहीं है कि funds को arrange source of finance पहले क्या होता था बैंक से loan ले लिया या earning retain कर ली अब इतने financial options अविलेबल है जैसे equity debt hybrid instruments like convertible bonds यह आप लोग किसी debentures ले सकते हो आप लोग shares issue कर सकते हो आगे equity shares तो बहुत सारी options आज के time पे अविलेबल है अगर आपको funds की ज़रूरत है थर्ड comprehensive investment decision पहली का होता था था थोड़ी जगा हम लोग investment करते थे but investment decisions are made based on detail analysis आज के time पे अगर हम कहीं investment करते हैं तो पूरी इसके अपर detail analysis करते हैं पूरे उसके short term और long term के goals को देखते हैं क्या उसने gain किया है दोनों time periods के according evaluate करते है रिस्क देखते हैं और उससे क्या हमें return सब चेक करने के बाद फिर आम उसमें investment करते हैं अब रिस्क मैनेजमेंट करने की advanced feature आजिके हैं जैसे tools like derivatives hedging insurance का यूज कि हम लोग अपने financial risk को maintain कर पाएं इंशुरेंस करवाते हैं और लोग अपने risk को कम करने के लिए 5th क्या modern approach है कि government corporate governance and ethics आ चुके है यानि कि there is a strong emphasis on corporate governance जो अपनी जो भी situation उसको fair and transparent रखें तो अब जो हमारा यह system है इसके अंदर क्या improvements हो रही है देखो हमने भी क्या देखा कि finance का traditional approach क्या था यह सारे points उसके है फिर modern approach क्या है finance का corporate finance का अब इसमें क्या improvements की जरूरत है की improvements long term focus इसमें जो हमारा main focus है वो short term के profit से shift हो के long term की wealth पे गया ह है कि हमें एक नाम बनाना है हमें एक wealth reputation create करनी है second इसमें की improvement क्या है better risk management हो चुके है अब risk management करने की बहुत सी techniques आ चुकी है third financing में नई-nई innovations आ चुकी है fourth ethical और social responsibility यान की ethical practices and social responsibility कही ना कहीं help करती है positive reputation को build करने में या trust करने में की shareholders company में company जो भी है कि लंबे समय में हमें beneficial profits दिल economic conditions को follow करते हुए economic global level पे हम companies को operate करने की permission में चुकी है अब हम internationally भी अपने काम को supply कर सकते है और इस question की यहां पर आती है conclusion एक question paper में 5 marks में था 2023 में की good qualities what are the qualities of a good financial system क्या अच्छी qualities है अगर एक financial system है वो बहुत अच्छा है जैसे आप एक financial manager हो ठीक है अब आप एक company के financial manager हो आप अपको आती होनी चाहिए decision making आपको according to situation लेनी आनी चाहिए आपको risk manage करने आनी चाहिए आपको performance को monitor करना चाहिए resources को properly use करना आना चाहिए cash flow को manage करना चाहिए rules को follow rules आपको पता होनी चाहिए communication communicating clearly communicate करना आता हूना चाहिए यह नहीं कि अप goal ma'tol बाते कर रहें और जलेबिया वना रहे हूं. Adapt and innovation. अगर कोई नएा change किसी चीज में आता है तो उसको accept करना जैसे हमारे चैनल कर सब्सक्रिप्शन आई उसको accept करना कुछ चेंज किया आपके भले के लिए किया तो उसको accept करना क्योंकि बहुत कुछ आने वाले समय में चेंज होने वाला है कुछ ना कुछ YouTube नई अपडेट्स लाएगा जिसकी वज़ा से कुछ ना कुछ हमें नया करना पड़ेगा और अगर मैं पुराने मैथर्स फोलो करेंगे न तो आज की टाइम पे कोई भी किसे भी फिल्ड में आपका करियर है वो नहीं तिक पाएगा अगर आप समय के साथ पेपर में आया है बट आ रख है तो विच फाइनेशल डिसीज़न इस दा फाइनेशल मैनेजर अक्वायर तो टेक गाइस धिहान से सुनो इस वीडियो में प्रेक्टिकल क्वेशन भी होंगे जो प्रेक्टिकल चेप्टर आएंगे अभी पहले चेप्टर के क्वेशन यह इसके बाद प्रेक्टिकल के कर आऊंगे अब यह सकता है कि विच फाइनेशल डिसीज़न इस दा फाइनेशल मैनेजर अक्वायर तो टेक क्यों सा फाइनेशल मैनेजर को ले ना चाहिए इसके अंदर मुझे नहीं लगता मुझे आपको कुछ समझाना चाहिए आराम से आप पढ़ सकते हो अब यह जो डिसीजन हैं कैसे इंटर रेलेटिड होते हैं इंवेसिन क्या है बिलकुल बेसि कहा है आप लोग इनकी के अंदर उसको री इनवेस्ट कर पाएगी the more the company reinvest उतना ही उस company का dividend less होगा और जो company dividend ज़ादा पे करेगी वो invest definitely नहीं कर पाएगी और इसमें dependency आपको बता देंगी तो बिल्कुल easiest language है जो आपको मतलब मुझे नहीं लगता समझने में 1% भी difficulty आएगी simple examples बता रखी है investment financing or decision की यहीं पे question और यही चेप्टर पहला complete है अब second chapter है आपका time value of money तो इसका question इसी question के अंदर मैं आपको इसकी थियोरी भी समझा दूगी इसी के अंदर मैं आपको इसकी practical questions भी समझा दूगी बस मेरी बाते हैं अब धिहान से सुनना क्योंकि अब बाते आने वाली है logic के base पे पहला बात यह chapter का नाम है time value of money अगर मैं आपको एक बात बोलनी कि आपको आज मैं 500 रुपे दे रही है आप 500 रुपे से आज एक चीज खरीग लाओ तो जो चीज आज आप 500 में खरीद पा रहे हो आज से 5 साल बाद वो चीज कम से कम आपको 700 में मिलेगी यानि कि आने वाले समय में 500 की value घट जाएगी क्योंकि जो आज आपको 500 में मिल रहा है कल वो आपको 500 में नहीं मिलेगा time value of money time के साथ साथ money की value गिरती जाएगी simple meaning clear है chapter का आपको तो यही सबसे पहले लिखा हुआ है time value of money एक financial concept है कि जो आपको बताता है कि जो today money की वर्थ है वो जादा है इना future जो चीज future में मिलने वाली है आपको 500 में नहीं मिलेगी जो चीज आज आपको 500 में मिल जाएगी वो future में नहीं मिलेगी future में वही चीज 700-800 मेहंगी हो चुके होगी क्योंकि मेहंगाई बढ़ रही है ठीक है time value of money किसी को question होगा कि क्या है अब इसका अगर आपको paper में मेरी बात ध्यान से सुनना यह question 2023 में आया थियूरी में अगर आपको इस chapter की by chance paper में थियूरी आती है प्रिंसिपल है I think present value, future value, interest rate and compounding चार है present value क्या होती है कि जो आपके पैसों की आज के समय में value है present क्या value है 500 है तो 500 का आज present आपको क्या मिलेगा that is present value future value आज मुझे जो 500 का मिल रहा है future में उसकी क्या value है वो मुझे 500 में future में मिलेगा के नहीं मिलेगा that is future value interest rate जैसे आपकी money पैसे grow होंगे over the time तो जो उसके उपर आपको interest मिलेगा वो interest rate होता है और compounding क्या होती है compounding आज के time पर नहीं सब को पता होता है क्योंकि आज के time पर सब investing करते हैं तो compounding क्या है जब आप कहीं पे अपने पैसे हर महीने invest करना शुरू करते हो जैसे मैं हर महीने अपने account में example हो 1000 रुपय जमा करवा रही हूं किसी कहीं पे भी ठीक है पहले महीने मैंने 1000 रुपय जमा करवाई उसके उपर कुछ percentage interest लगा अब वो interest अगले महीने मुझे रिसीव हो गया जैसे समझो 1000 रुपय के उपर 50 रुपय बढ़ गये जब मैंने अगले महीने इन्वेस्मेंट की अगले महीने मैंने 1000 और इन्वेस्ट किये और 1050 और 1050 मेरे पिछले महीने के थे इसके उपर interest लगके टोटल हुआ था तो अब की बार जो दूसरे महीने का मेरा interest लगेगा वो 2050 के उपर लगेगा अब अगली बार मुझे फिर 2050 के उपर interest लगके आया 100 रुपय और एड हो गया अब की बार 3300 के उपर interest लगेगा तो ये होती है compounding जब आप थोड़ी-थोड़ी मनी डाल लेओ पैसा आप सेम amount हर मन्त डाल लेओ और interest के उपर interest बढ़ता जा रहा है और अगर आप आज ऐसा कोई काम शुरू करते हो compounding वाला कहीं पे हर महीने एक normal amount डालना शुरू करते हो और जब आप 20 साल बाद उस amount को देखोगे आपके accounts में कम से कम एक करोड रुपया बोलेगा क्योंकि compounding एक ऐसी चीज है ना जो 20 सालों के अदर आपके पैसे सिरफ कितने जाएंगे 10 से 12 लाग account में हो जाएगा 1 करोड सिरफ compounding की वज़ा से compounding एक ऐसी चीज है जो आने वाले समय में middle class को एक अपर class का दरजा दिला सकती है पर हमारे कुछ शौंक ऐसे हैं जो हमें middle class से lower class पे ले आएंगे हम लोग जो middle class खुद को बुलाते हैं apple के phone ले लेके किस्तों पे lower पे आने वाले हैं अब इसके फॉर्मूलास क्या है इसमें कुछ फॉर्मूलास यूज होते हैं आपको बिल्कुल बेसिक समझने हैं फॉर्मूलास इजी हो जाएंगे अगर आपको किसी भी question में बोल देते हैं compound value निकालों क्या निए बोलेंगे compound value solve करो compound value निकालने को क्या compounding कब होती है पहले मुझे बताओ फ्यूचर में जाके होगी कि अगर मैंने पैसे जमा कराएं तो वह compound मुझे मिल जाएंगे आप लो कि तीधी future में होगी काफी सालों तक हम पैसे जमा कराएंगे तब future में जाके वह compound जिस question में आपको बोला गया, combined value find out करो वहाँ आपने future value का formula लगाना है future value का formula क्या होता है present value, present value divided by one plus rate of return जो भी rate of interest आपको वहाँ पे लिखा होगा उपर इसके जो आता है multiply by number of years कि कि इतने सालों के लिए अपने उसको invest किया ठीक है number of period कितने time के लिए अब इस formula को और easy समझना है अगर आपको यह समझा आगे कि multiply करके यह लिखा है हमने present value into यह अब अगर मैं आपको अगले formula में बोली कि present value निकाल गी है तो future value यह वली value इसके divide में आजेगी यह value जो है 1 plus r यह divide में चली जाएगी future value के 1 plus r उपर n तो यह देखो present value का formula क्या है present value future value के divide में आगी 1 plus r और उसकी power n तो यह formula दोनों मुझे नहीं लगता किसी को दिक्कत होगी निकालने के यह याद रखने में future value क्या है अगर आपको question में बोला compound value निकाल हो तो आपने future value के formula यूज करना है and present value का तो आपको present ही बोला होगा अब अगर किसी question में बोला के future value of annuity future value of annuity तो यह देखो future value of annuity present value simple formula वही रहेगा यहां तक formula इसके बाद simple इसमें से minus 1 कर दोग जो यहाँ पे r है न डिवाइड वाइड रे ठीक है बिल्कुल easy है present value अब यह future value of annuity की present value of annuity अब इसमें भी again अब इसमें भी multiply है इधर भी multiply यह change नहीं होगा 1 अब यहाँ पे minus 1 जो है यहाँ से देखो यहाँ पे 1 बाद में minus हो रहा है formula के बाद यहाँ पे 1 आगे लगेग अब इसका practical question समझो बहुत एजली clear हो जाएगा आपको calculate टनी है compound value 10,000 के पहले तो मैंने बताया जहाँ आपको compound value लिखा होगा आपको future value का formula लगाना है compound value आपको future में मिलेगी 10,000 है and he ends of 3 years की ending 12% rate of interest है आपको yearly basis और quarterly basis पे इसकी compound value निकाले है पहले यहाँ पे yearly basis पे निकालत यहाँ पे देखो present value present value क्या है present value compound value क्या है total उसकी 10,000 10,000 उसकी जो compound करके value आएगी वो multiply by 1 plus r rate of return उसका कितना है 12% उसकी power 3 अब आपको यह chapter जो है इसके लिए पीछे आपकी book के compounding के charts given होगे कि यह rate of interest के chart given होगे कि इतनी percentage पे इस interest की यह value है तो आपको उसकी अंदर 12% पे 3rd year में उसकी value देखनी है 12% पे 3rd year में उसकी value देखनी है value होगी 1.405 यह अगर paper में ऐसा question आता है तो आपको वो table आपके paper में दिया जाएगा वैसे यह questions 5 marks में आते हैं तो इसके लिए वो इत interest वाली values जो आपकी books के पीछे table है वो साथ में देंगे वो ठीक है तो अब यहां पे देखो 12% के उपर 3rd year में value देखनी है आपको यह दे दी अब इसको simply multiply कर दोगे तो 14,050 answer आजाएगा अब अगर आपने इसको quarterly बेस पे निकालना है yearly का तो simple हिसाब था quarterly में पंगा हो जाएगे क्योंकि यह quarterly basis पे है पर करना तो पूरे साल का है ना एक quarter के बेस पे बताना है और यहां पे आप इसकी value यह तो इसको डिवाइड करोगे 0.3 आ जाएगी तो चार्ट में देख लेना 3% पे 12th year 3% पे 12 साल में यह value होगी अगर आप ऐसे नहीं देखना चाते तो इनोंने करके दिखाया भी हुए नीचे तो आप सिंपल भी कर सकते हो ठीक है कि इसको हैसे ही छोड़ के 12% पे देख लो तो अब जब ने यह कर दिया तो हमारी यह value आगई अब हमने सिंपली इसको इसके साथ मुल्टिप्लाई कर देना है हमारी यह value निकलाईगी इनोंने इनका यह method नहीं है जो मैं आपको बता रही हम तो यह वला method आपको अपलाई करना है जो मैं पैंसल से लिखा है 12 divided by 4, 4 के table पे 12 कितने भी आता है प्रेक्टिकल के 5 मार्क्स के आने में पॉसिमिलिटी है और यह चैप्टर पागल करने माला है ठीक है तो इसके अंदर जाधा घुसना नहीं है अब यहां पे कुछ इसकी प्रेक्टिकल एक्जांपल्स पिखा रखी है कि सेविंग अकाउंट में यह है जिन्नोंने ठीवरी पिखा रखी है खा दो इसके अंतर होती है तो इसके अंदर होती है और सिंबल ग्वेह फीयूर आप इंदर रिटेक्टिक ल एक कुछ अटेम्ट करे न नहीं हाया तो थिवरी में कुछ भी पूछले पाइम यहीं पूरा आंसर चेप के हाना है इतायम बैल आंसर शेप केjakन कि question का कोई भी topic आएगा आप यह पूरा लिखके आओगे question गलत नहीं करेंगे समझ गे दूसरे chapter से सिरफ एक यह question रट लो कि पेपर वो 10 chapters जो आपकी बुक में है उनसे बाहर तोने ही डालेंगे ना उनी के बीच में से डालेंगे यह आपको भी बता है तो अगर पेपर बायचांज अगर यह काता question इदर उदर भी हो जाता है तो यह नहीं होता कि मैंने गलत कराया हमने अपना सही करवाया है एक्जा Capital Budgeting के पेपर में Capital Budgeting is a long term planning for making and financial proposed capital outlay कि आपने जो भी outlay बनाने है और explain करो कि इसकी limitations क्या है Capital Budgeting के पेपर में आपको कुछ भी questions आई Capital Budgeting के आपको परता है टेकनीक्स है वही practical में आनी है वही आपको टेकनीक्स जो है कहां आनी है थियोरी में आनी है क्वेशन अब यह question पढ़के देखो आपको समझ नहीं आएगा इसके अंदर लिखना क्या है सिंपल Capital Budgeting का मीनिंग बताओगे फिर इसकी टेकनीक फिर इसकी limitation टेकनीक के अंदर methods आते हैं method जिसने की है उसको practical question अच्छे से आते हैं अगर आप यह वीडियो के अंदर method समझ प्रेक्टिकल क्वेशन का आपका जिसका बेस बिल्कुल जीरो है ना जीरो से कम से कम 50-60% पर तो आई जाओगे तो ध्यान से सुनो Capital Budgeting क्या होती है आप अपने पैसों की बजटिंग कर रहे हूं Capital Budgeting is like a making smart decision about your money कि मैं अपने पैसों को कैसे budgeting कर रहा हूं कितने मल पैसे मेरे इक्विटी कितने शियर कितने डिपेंश बजटिंग कर रहा हूं किस्ट्रक्चर प्रिपेर कर रहा हूं कितने पैसे मैं इनवेस करूंगा कितने पैसों क्या समाल लाँगा सब कुछ तुसमें आप बे इंतहां कपे लिखो जाब कामन करें बर रहा है वो relevant होनी यह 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 घ्री जुल है तो गाने लिख देते हैं अब इसके कुछ एवलिवेशन के लिए हम लोग यहां पर सब्सक्राइब कर रहा है कि यह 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 पर आपने किसी मैं पैसे इंवेस्ट कर रहा है यह यहां पर एक्जामपल रहू हूं if a company invest 1 lakh dollar in a project and it generate 25,000 dollar in profit एक company ने अपना 1 lakh dollar किसी एक project में invest किया और अब उस project से 25,000 dollar हर साल बन रहे है total 4 साल की investment है तो यहाँ पे आपको payback कितना आएगा 1 lakh divided by 25,000 आपको जो भी निकलेगा वो आपको payback आएगा simple है इसकी एक example करवाँ देखो एक project है जिसकी cost है 1 lakh रुपेज yield and annual cash flow अब project की total cost कितनी है 1 lakh cash inflow जो हर साल cash जा रहा है 20,000 रुपे total 8 सालों के लिए जा रहे है तो अब आपको कितना payback आएगा इसका formula क्या होता है कितने आपकी project की cost है divided by आपको annually कितना profit यह cash आ रहा है आउट ले divided by कितने इन आए initial outflow divided by annual cash inflow out कितने हुए 1 lakh divided by in कितने आए 20,000 तो divide करके 5 years आए अब आपका payback period क्या है कि आपको 5 सालों के बाद आपने जो payment की है वो आपको return आ जाएगी payback period आपका 5 years का है 5 years तक आपको pay करना है उसके बाद आपको returns आएंगी cash inflows to the present value of cash outflow cash inflow, inflow की values को compare करते हो outflows की value के साथ जिसके आप time value of money को consider कर पाओगे यहाँ example किया अगर एक project है जिसमें initial investment की ज़रूरत है 50,000 डॉलर की और वो cash generate cash flow जो कर रहा है 20,000 डॉलर annually कर रहा है 5 सालों के लिए और discount rate है इसमें 10% तो net present value कैसे calculate करोगे तो इसमें आप simply cash flow का formula लगाऊगे अब एक example की तो इसको समझे अब यह जो question है यह 2020 में paper में आया था 15 marks में और यह आपके methods की अंदर example में भी बन जा रहा है अध्यान से सुनना, यह question क्या है no project is acceptable until the yield is 10% cash flow आपका बतारक है years बताए है, इतना cash आपका out हुआ अब पहले out flow के सामने 0 लिखा है पहले cash flow के सामने 0 लिखा है अब जो बच्चे अभी आप लोग 6M के बच्चे हो आपको operational research subject है उसमें replacement आता है chapter replacement में आपको पता होगा beginning of the year, ending of the year 1.9.0 something हम लगाते है सेम वही जमेले यहां करेंगे अगर किसी को नहीं भी बता तो मैं अभी समझा देती हूँ जो यहां पे 0 लिखा है इसका मतलब है beginning of the year यहां पे 1 लिखा है, यानि कि 1 साल बीत चुका है first year की ending में एक साल खतम होने के बाद, एक साल की ending में cash कितना गया? 30,000 और जब business start हुआ 0 लिखा है यानि कि beginning of the business वालने है 50,000 clear है? अब यहां पे cash आना कितना शुरू हुआ inflow कितना हुआ 20, 30, 60, 80, 30 अब salvage value आपको given है 40,000 तो आपको net present value calculate करनी है अब इसका solution बहुत एज़ी है पहले तो cash outflow जब भी आपका यहां पे beginning of the year वाली value है अगर तो beginning of the year है तो उसका present value factor 1 रहेगा उसका present value factor 1 रहेगा किसी भी percentage पे 10, 9, 8, 7, 6 present value factor कितना रहेगा? 1 और जैसे ही उसके आगे आजाएगा ending of the first year या 1 लिखा आगया इसका मतलब किया एक साल बीच चुका है 30,000 तो यह value कैसे निकली है 1 upon 1 plus 10% का 1 plus 10% करके 1 plus 0.10 करके उसको आप is equals to is equals to करी जाओगे या मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियोस में आपको करना सिखाया हुआ है तो आप calculator पे करोगे 1 divided by 1 plus 0.10 1 plus 1.1 हो जाएगा 1 divided by 1.1 तो यह 0.900 आजेगा फिर calculator पे is equal का बटन दबाओगे फिर इससे अगली value जो है यह है जो 0.826 फिर पो आजेगी फिर is equal का बटन दबाओगे फिर यह आजेगी बस आपको फिर is equally दबाते रहना यह values अपने आप आती जाएगी ठीक है अब यहाँ पर आपको यह समझना है कि यह जब आप यह चीज जब आपने कर ली पहले year की जब beginning of the year है तो one आएगा जब आपका first year हो जो जोग है तो उससे next value तो यह करके आप यहाँ पर पहले तो present value निकालो कि जो आपके पैसे out गे यह आपने out flow निकाला है यहाँ पे देखो लिख है न out flow अब हम निकालेंगे in flow हम निकालेंगे in flow जो कि mostly questions में जरूरी होता है निकालना in flow, out flow तो बहुत कम questions में निकलता है बट यह paper में आया था इसलिए example पिक की है मैंने अब in flow की आपको values यह वाली कईवन है question की statement में लिखा था देखिए ध्यान से कि 10% yield value है जिसकी वज़ा से 10% 10% yield value का मतलब क्या है कि आपका present value factor जो है वो 10% पे discount factor जिसकी वज़ा से यह लिया और यही अब यहाँ पे continue होगा पर एक बात देखो 20,000 1 के सामने आ रहा है 0 के सामने नहीं यानि की 1st year के खतम होने के बाद आपको payment आनी शुरू हुई है ना ending of the year तो ending of the year यानि की 1st year बीथ चुका है तो अब यहाँ पे जो values शुरू होगी यहाँ 1 से नहीं उससे अगली value से शुरू होगी 0.909 फिर उसके बाद इस equal दबाओगे आती जाएंगी सारी values ऐसी आजएंगी आ गई अब statement में लिखा था कि salvage value 5th year की ending के बाद 40,000 आएगी तो 5th year के बाद यहाँ पे 5th year में salvage डाल देंगे उसी point पे 5th year वाले पे यह डाल देंगे यह आपका outflow है 1,77,000 यह आपका inflow है तो इन दोनों answers को आपस में minus कर दो net present value निकल आएगी simple question 2020 में paper में आया है अच्छे से कर लेना repeat हो सकता है next question निया next method की तरफ चलते है next method कौन सा है internal rate of return internal rate of return method कौन सा होता है internal rate of return is the discount rate that makes the net present value जो आपके question में net present value जैसे हमने उपर निकाल नहीं देखे ना कि कैसे निकालते है net present value of the project cash inflow equals to 0 हो जाएगी यानि कि if a project उसकी initial cost जो है वो 2 lakh है और उसने cash flow generate किया 50,000 annually for 5 years तो अगर आप internal rate of return calculate करोगे discount rate की तो net present value की जो cash flow है वो 0 के equal हो जाएगी अब आपको इसको अच्छी example के तो समझाते हैं इसके अंदर आपको मैं दो example समझानी जाओंगी ध्यान से सुनिएगा दोनों different different है पहले तो इसके अंदर आपको simple initial outlay की इतने पैसे गए इतने years के लिए गए इतना cash flow है ठीक है तो आपको internal rate of return निकालनी है value factor आपको 4 given है 4 को 5th year में आपको 5 years यहाँ पे given है लिखा हुआ है अगर आपको present value annuity table में present करके check करने जाके 5th year में present value factor of 4 की value कितनी है वहाँ जाके जब आपको देखोगे table में तो वो value आपको 8% दिखेगी 8 परसेंट अब इसी method का second example क्या है जो की छोड़ी सी different है ध्यां से जनियेगा internal rate of return के लिए इसमें आपको initial investment दी है asset की life दी है 4 years और यहाँ पे आपके जो आपको profit चा cash flow inflow दी है कि आपको हर सल payment जो आ रही है वो unbalance है अब आपका cash inflow balance निया देखे 15,000 आया फिर 20 फिर 30 फिर 20 unbalance situation है अब यहाँ पे आपको internal rate of return कैसे निकालना है आपको cash flow given है ऐसे लिख लिया अब आपको discount factor अजियूम करने है यहाँ पे देखे अजियूम कर रहे हैं हम लोग discount factor 10, 12, 14, 15 अब आपने यह discount factor अजियूम कर लिए 10 factor के अजियूम पे अभी यह first year से started है तो definitely यह मतलब की once start नहीं होगी first year की ending में तो 0.909 तो इसको कैसे निकालोगे यह सारी values को जैसे यहाँ पे 10% है तो 1 divided by 1 plus 0.10 करोगे is equal का button दबाना है फिर is equal का दबाना है फिर is equal का दबाना है यह सारी values आती जाएंगे इदर वले में क्या करना है 1 upon 1 plus 0.12 करके is equal is equal is equal करते जो यह सारी values आजएंगे इदर 14 कर देना 0.0 इदर 0.15 करके ठीक है अब आपको यह वाली जो वैल्यूज है इसको पहले इसके साथ मुल्टिप्लाइ करना है यहाँ present value निकला है इसको इसके साथ मुल्टिप्लाइ करना है यहाँ present value फिर इसको इसके साथ मुल्टिप्लाइ करना है 14% की present value सबकी present value नि दोनों के बीच में कहीं हमारी 60,000 की इंवेस्टमेंट आ रही है 14% और 15% के रेट के बीच में तो यहां simply दिखा हुआ है तो present of net cash flow 14% की इतनी value है 15% की इतनी value है हमारा जो initial investment 60,000 है वो इन दोनों के बीच में कहीं flow करता है ठीक है तो यहां पे हम लोगों ने यह formula लगाया हुए इंटर्नल rate of return कैसे निकाला जो इसका 14% वाला था वो इसकी value extra है कितनी extra है 595 60,000 से कितनी जादा है 595 जितनी extra है उसको उपर रखके डिवाइड में जो extra वाली है 595 प्लस जितनी यह कम है I think 715 यह कम है तो 715 नीचे add ही होंगे 595 प्लस 715 multiply by 15% माइनस 14% तो आपका answer आ जाए इंटर्नल rate of return निकालने वाले questions इतने tough नहीं होते हैं अगर paper में by chance आ गया तो आपको यह percentage अज्यूम करके जो भी इसका यह investment है इसका जहां पे भी यह बीच में आया अगर इन दोनों के बीच में तो आता है निदाना 60,000 से 66 कितना दूर है तो हमने तब तक निकालते जाना 10%, 12%, 14%, 15% देखो कम होता होगा हर साल 66 फिर 63 रह गया फिर 60 हो गया फिर 59 तो हमने पता चल गया 60,000 इन दोनों के बीच में कहीं आता है तो हमने उसी के base पे internal rate of return निकाल लिया अब next method कि आता है profitability index सबसे easiest method अगर इसका paper में question आ जाए जितना आता है ना या attempt कर रहना practical क्यूंकि अगर आपने कुछ भी अभी तक नहीं पढ़ा तो इस वीडियो में आपको इतना तो बता के जाओंगी कि कैसे attempt कर पाऊ गया क्यूंकि step marking होती है practicals की profitability index क्या होता है profitability index major the ratio of present value of future cash flow of initial investment यानि कि अगर एक project की initial investment है 1 lakh dollar and वो cash flow generate कर रहा है with the percentage value of 1,50,000 यानि कि 50,000 डॉलर वो profit generate कर रहा है तो 1.5 शुट भी his profit है ना क्योंकि 50,000 जन रहा है तो यहीं पी question आपको solve कर कर के देखने तो फ्रेंज अब इसकी example देखना देखना क्या लिखा हुआ है the initial cash outlay project की लिए आपको 50,000 यह कितना inflow generate कर रही है unbalance है 20,000 15, 25, 10,000 4 सालों का है present value index method आपको लगाना है यान इंडेक्स method लगना है simple आपको धिहान में रखना है present value index method है ठीक है अब आपको cash inflow की values given है चार सालों की present value का factor बता दिया multiply करके present value निकालोगे easy है यह तो निकालनी अब आपने जब present value निकाल ली इसका total किया 56,175 आपका initial outlay इतना था 50,000 minus करके आपकी आगई present value profitability कैसे निकाल अब आपका profitability index जो निकला है वो higher than 1 है that means proposal आपका accept हो जुका है profitability index अगर वन से अबव जाता है higher जाता है तो आपका accept हो जाएगा अब अगर आपको profitability index निकाल लिया अब net profitability index निकाला है यह ताम जहाम नहीं करना जो answer आया इसमें से 1 को minus कर दो यह सबसे नीचे देखो net profitability index निक profitability index का जो answer आया उसमें से 1 को minus कर दो net profitability index का answer निकला है ठीक है बिलकुल easy question profitability index का कुछ जादा difficult नहीं है next method क्या है यह method की मुझे example नहीं मिली यह method की मुझे example नहीं मिली बट यह method आप लोग कर लीजिए क्योंकि आप लिखा हुआ है तो theory में आपके काम आ सकता है मुझे इसकी example नहीं मिली तो easiest है यह भी आपको every accounting rate of return निकाल लें ठीक है अब कुछ questions में आपको करवाने चाहूंगी जो की आपके लिए जरूरी है जानने क्योंकि इस complete होते हैं बट आपको भी साथ में कुछ important question शेयर करने चाहूंगी जो capital budgeting में mostly exams में आते हैं देखेगे हैं तो अगर आपका luck अच्छा निकला तो questions आ सकते हैं तो आपको समझाने चाहूंगी अब यह जो question है आपकी books की example है बुल्डोजर वली तो यह question जो है अगर आप इसकी statement ध्यान से समझेंगे तो बहुत एजली समझाएगा बहुत से बच्चों को समझने आता तो इसलिए यह question पिक किया है मैंने इस वीडियो में तो देखेए a bulldozer which has a service life of 10 year एक बुल्डोजर जिसकी 10 साल की life है can be purchase for 1,80,000 उसको हम लोग 1,80,000 में purchase कर सकती है it can also be higher हम उसको rent पे भी ले सकते हैं जिसका rent हमें पड़ेगा 45,000 पर रहना पूरे सा एक साल का rent पड़ेगा 45,000 at the beginning of the each year operating cost आपको बोला गया उसके बाद एक contractor है a contractor require the use of bulldozer जो contractor है उसको सरफ bulldozer जो है वो दो सालो के लिए चाहिए तो वो बोल रहा है कि अगर वो उसको दो साल use करने के बाद जो भी उसकी 80% cost बचेगी return down value बचेगी उसको resale कर देगा यानि कि यहां भी क्या लिखा है the bulldozer only for a period of two years seeks your advice उसको सिर्फ 2 साल के लिए चाहिए तो अगर वो उसको परचेश करता है वो expect कर रहा है कि वो उसको 2 साल के लिए use करेगा then sell it at 80% of the purchase price और 80% उसके purchase price पे उसको sale कर देगा he can finance its purchase अब उसको total उस मेशीन को परचेश करने के लिए अगर वो अपनी परचेश करता है तो उसको total one like 80,000 जाहिए जिसमें से उसके पास उसके खुद के he can finance its purchase by his own resources जो कि उसके पास हैं सिरफ 80,000 उपे 80,000 उपनी खुद के लगा रहा है और जो balance बच्चा वो उसको 18% interest pay loan ले रहा है कितना बचा बाकी का amount 80,000 उसके पास अपना खुद का है मतलब 1,000,000 उसको loan लेना पड़ेगा तो उसके उपर वो 18% interest pay करेगा the interest on loan जो है वो annually pay होगा at the end of the year ठीक है repay out the sale process by bulldozer for income tax procedure income tax के purpose के लिए जो उसकी depreciation है वो deduct होगी 25% इसकी depreciation निकलेगी 25% क्योंकि दो साल उसने उसको अपने पास रखा न बुल्डोजर को तो दो सालों में वो बुल्डोजर थोड़ा तो गिसा होगा depreciation के होती है गिसा वो निकालेंगे dominance की help से access realization होगी return down value और उसके बाद यहाँ पे tax rate बता रहे है 50% तो आपको end of the year यह assume करना है उसके बाद minimum internal rate 10% तो आपको एक suitable statement बनाने है अब आपको statement पूरी समझ आ चुकी है I think clearly कि बुल्डोज को solve करना है हमने दो charts बनाने है पहला chart बनेगा outflow का कौन से पैसे उसके पास से बाहर गए out get out होगे कौन सी payment उसने की ठीक है पहला initial cash outlay जो उसने खुद के पैसे invest किये 80,000 starting or beginning of the business वो invest करेगा तो वन आएगा present value factor और present value 80,000 secondly 80,000 उसके खुद के थे एक लाग उसने उधार loan ल इसके उपर उसको 50% tax pay करना पड़ेगा पहले साल का, पहले साल का tax pay किया 9,000, 18,000 के उपर 50% उसको first year में pay करना पड़ा, 50% उसको second year में pay करना पड़ा, 9,000, first year के according यहाँ पर present value factor क्या बनता है, पहले साल के according, यह था 0 year, जब आपका अभी starting हुई है beginning of the business, 0 year, अब यहाँ प लगानी है, जो भी उसने bulldozer को जिस भी price पे sale किया, अब इसके लिए यह value समझने के लिए यह समझने के लिए आपको यह note समझना पड़ेगा, अब अगर उसने 2 साल बुल्डोजर का use किया, तो उसने 2 साल के लिए उस bulldozer की depreciation निकालनी पड़ेगा, तो return down value, तो रिटन ड पहले साल की depreciation 45,000 आई, 1,80,000 में से पहले साल की गिसावट 45,000 आप माइनस कर दो, पहले साल की depreciation निकालने के बाद उस machine की value रह गई 1,35,000, दूसरे साल में आए, दूसरे साल की शुरुआत में यह closing था, तो यहां opening दूसरे साल की शुरुआत में आप machine की value कितनी है, 1,35,000 दूसरे साल फिर 25 परतीशत depreciate हुआ पूरे साल के बाद, तो depreciation निकली 33,000, अब 1,35,000 में से 33,000 की depreciation फिर माइनस कर दो, तो 1,1,000 की, दो साल उस contractor ने उस bulldozer का यूज किया, दोनो सालों की depreciation को माइनस करने के बाद, आज present उसकी जो return down value है market में, 1,250,000 है, ठीक है, और question में बोला गया था, उसने उस machine को 80 परतीशत पर सेल कर दिया, यानि कि उसकी total value थी, 1,80,000, 1,80,000, क्या 80 परतीशत करो, 1,44,000 बनता है, यानि कि इस पे उसने उसको सेल कर दिया, जबकि उस machine की return down, यानि कि value, present value market में क्या थी, 1,250, पिन दोनों को minus करके जो उसको profit हुआ, 40 परसेंट, तो वो tax यहां पे पे किया गया, अब यह 42,000, after two years आया न, दो सालों के बास, end of the second year, end of the second year, तो यहां पे यह second year वाली value लगे कि 0.826, multiply करो present value का यह निकलाएगा, अभी है निकाला हमने outflow, अब लिखा लेंगे हम inflow का चार्ट, inflow का बनाए, अब पहले तो उसन इसने loan दिया था, जो उसने pay कर दिया, जो 44,000 उसका profit मुनाफ़ा बना, पर कब दूसरे साल के end में, तो ना पहले साल की value, ना zero year की value, ना पहले कि सिधा दूसरे की value यहां पे आएगी, multiply कर दिया, उसके बाद जो उसने यहां पे यह जो दो depreciation आई है, इसका tax उपर पे नही यह इसका save हुआ था, यह inflow में कहा है कि उसको क्या-क्या बचा, tax 50% tax उसका save हुआ, 50% उसने pay किया, उसके बाद यहां पे उसको क्या profit बचा, चुताल एक लाख चुतालीस की उसने machine sale की, एक लाख लोन पे किया, चुतालीस हजार उसको बचा, क्या-क्या उसके पास inflow आया inflow 70,000, तो यह माइनस करो, net cash outflow निकल आएगा, अब यह तक के सारे formulas में मैंने करवाया है, अब यह बुर्डोजर वाला question, 80% आपको समय जा चुका है, ठीक है, अब यहां पे पोईंट question में और था, कि वो उसको hire, अगर वो उसको hire करता है, बुर्डोजर को 45,000 पर annum वो उ ऌब वो उसको होगा निकल रॉक आपको प्रिस्ट लगागा अरगा इन दोनों के ऊपर रेंट पे करेगा golden tax आपको तो आपको ो नहां पन पे एंपार किटकी पर्ति आपको समय करंगा फेक्टाव कर आपको झाएप टकर आपको अब है चिस्ट आपको इन इन निकल लने machine A की cost है 1 lakh रुपीज, machine A की cost है 1 lakh रुपीज और जिसके अंदर उसके running expenses ज़ेखे रहे हैं 32,000 और EK machine B है जिसकी cost है 1 lakh 50,000 ज़े देखों और जिसको run करने के expenses रहे है 20,000 वैसे टीज़ेखे, अब बोथ वे मशीन have a life of 10 years, दोनों machines की life क्या है 10 सालों की है, zero salvage value है, company follow कर रही है, नियुक्त को 50% tax है, company को जो require rate of return है 10% which machine should it buy, कि कोंसी machine आए करनी चाहिए, तो यहां पर simple आपको discount rate factor की values वर्यार है, नब, question में आपको initial outlay given है, machine A का यह साबता है, यह machine B यहाँ पर 1 lakh का है, 1 lakh के ओपर लिगनिंग ओफ द यह 1 lakh का 1 lakh, 50 था ब्वर अब उसको running expenses आई 32,000, tax पोल रहे है 50%, यानि कि जो expenses बगएर उसके उपर tax 50% आपने लगा दिया, minus कर दिया, 16,000 वेल्यू आई, ठीक है, 16,000 के उपर, अब यह जो बता रहे हैं, यहाँ पे आपको discount rate का value गिवन है 6.1446, वो आपने यहाँ पे लिए देखो, इसको multiply करोगे, य question के अंदर क्या है, आपको यहाँ पे minus करने है, आपके saving tax के जो भी depreciation के expenses है, पिछले 10 सालों के, अब आप बोलोगे question में कोई depreciation है ही नहीं, ध्यान से देखना है, पहले साल में 1 लाग के total cost है, total 10 सालों के लिए वो machine काम कर रही है, 1 लाग divided by 10, 10,000, 10,000, 10,000 के उपर आपको 50% की यह देखो, straight line depreciation and is the objective 50% tax on its income, आपको straight line depreciation method निकाला है, 1 लाग के उपर 10 डिवाइड करोगे, 10,000 आपका straight line आजेगा, इसके उपर 50% आपकी depreciation which is 5,000, जिसके उपर अगेन आपको यही value लेके चलनी है, 6.1446, और इधर आपकी total value क्या थी, इधर 1 लाग की तो डिवाइ कर देना है value इसको इधर 1,67,000 इधर 1,65,000 अब इसका और इसका जो difference है वो PV of cash outflow निकलाएगा आपका, यानि कि इसको और इसको minus करके आपको इधर total equal करना है, तो इनका जो भी difference है वो इधर जिदर भी कम हो रहा है उधर डाल दो और आपका access outflow निकलाएगा, तो यह simple question है, 2022 में देख लो paper में आया, तो करके जाना, अब theory वाला question दो हम करी देते हैं, तो limitations क्या है capital budgeting की, simple limitation है, uncertain future, हमने budget बना लिया, future में क्या होगा, हमें नहीं पता, जो capital budgeting है, इसके लिए बहुत जादा time लगता है, time consuming है, यह costly होता है, हम इसको normal बंदा budgeting अब देखो, अगर हमें को financial factors को भी ignore कर देते हैं, और six risk management कहीं ना कहीं ignore हो जाता है, या छूट जाता है, तो आपको बस यह कुछ इसकी limitations है, जो अगर paper में आ जाए, capital budgeting का कोई भी question, तो आप लोग इसको लिख आए, अब देखिए, मैंने आपको पहले chapter की theory करवा दी, दूसरे की भी करवा दी, तीसर अगर पहले की theory आगे, तीसरे का practical आगया, तब भी आप attempt कर आओगे, अगर दोनों की theory आगया, तब भी आप attempt कर आओगे, अगर दोनों की theory आगया, तब भी आप attempt कर आओगे paper, तो chapter 4, मुझे लगता है कि हमें option में छोड़ देना चाहिए, तीन chapters आप अच्छे से करो, जो basic में आपको समझाना चाहिए, अब unit 2, वो करेंगे हम लोग अगली वीडियो में, जो की वीडियो रहेगी paid, और ये बोथ units के notes, unit 1, unit 2, notes, second video, ये सब उनी को मिलेंगी जो 69 रुपीज का पूरे मंत का एक subscription है, जो सिरफ 59 का, एक बार 59 पे करने हैं, और एक समेस्टर के जितने सब्जेक्ट्स हैं, सारे पढ़ सकते हुआ, इससे जादा तो आप गोल कपे खा जाते हो 60-60 रुपे के, subscription मुझे नहीं लगता है, ये बहुत महंगी रख दी, मैंने सबसे कम कोस्ट ये YouTube पे अविलेबल थी, वो है, आप फ़र्दर्स चैनल की जाके subscription चेक करो कि कितनी रख तो अब आपको ये वाली वीडियो अच्छे से क्लियर है, जिसको भी दूसरी वीडियो देखनी है, वीडियो के नीचे ही इसके में दूसरा लिंक दूंगी पर वो वीडियो प्ले उनी ही होगी, जो subscription बाइ करेंगे, subscription बाइ करनी का प्रोसेस बहुत सिंपल है, अगर आपक आपके पास iPhone है, क्योंकि बहुत से बच्चों के कल मुझे मेसेजी इस इस इनके पास iPhone था, मेरे पास 4G Net वाला फोन है, तुम लोग आइफोन चला रहे हो, तुम लोग फिर भी 6559 मेरे पास 4G फोन है, जिसने में सारा काम भी हैंडल करती हूं, तो अब आपको जिनके पास iPhone उनको प्रॉबलम आ रहे हैं, तो प्लीज ट्राइ करना कि उनके घर में किसी कभी पास अगर Android फोन हो तो वहां से जोइन करें, अगर किसी को चैनल जोइन करना है, और अगर Android फोन नहीं है, आपको अपने ही फोन से करना है, तो मुझे लगता है, वहां पे सिरफ credit card का option अव करने करने सकती है, क्योंकि यह सबके लिए रूल किया है कि सबको एक ही जगा से आप नोट्स मिलेंगे, मैं specifically है कि बच्चे को मैसिज नहीं कर सकती है, कितने बच्चे हो आप अप इत्ती ही चोटी से रिक्वेस्ट को समझेंगे, और अगर इसी वीडियो के अंदर आपका क